अस्तमो अध्यायह रक्त बीज बद ध्यानम आईए आठ्वा अध्याय का पाठ करना चालू करते हैं मैं अणिमा आदी सिद्ध मैं प्लिणों से आवरित भवानी का ध्यान करता हूँ उनके सरीर का रंग लाल है नेत्रों में करुणा लहरा रही है तथा हाथों में पास, अंकुस, बाण और धनुस सुभा पाते हैं रिसी कहते हैं चंड और मुंड नामक दैत्यों के मारे जाने तथा बहुत सी सेना का सहार हो जाने पर दैत्यों के राजा प्रतापी सुंभा के मन में बड़ा क्रोध हुआ और उसने दैत्यों की संपूर सेना को युद्ध के लिए कुछ करने की आग्या दी वह बोला आज उदायुद नामके 86 दैत्य सेना पती अपनी सेनाओं के साथ युद्ध के लिए प्रस्थान करें कंबू नाम वाले दैत्यों के 84 सेना नायक अपनी वहानियों से घीरे हुए यात्रा करें पच्चास कोटी वीर्य कुल के और सो धाम्र कुल के असूर सेना पती मेरे आग्या से सेना सहीत कुछ करें कालाक, दोहार्द, मौर्या और कालके असूर भी युद्ध के लिए तयार हो मेरी आग्या से तुरंद प्रस्थान करें पच्चास कोटी वीर्य कुल के असूर सेना पती मेरे आग्या से सेना सहीत कुछ करें कालक, दोहार्द, मौर्या और कालके असूर भी युद्ध के लिए तयार हो मेरी आग्या से तुरंद प्रस्थान करें भयानक सासन करने वाला असूर राज सुंब इस प्रकार आग्या दे सहस्त्रों बड़ी-बड़ी से नाओ के साथ युद्ध के लिए प्रस्थित हुआ उस समय उसकी अत्यंत भयंकर सेना आती देख चंडिका ने अपने धनुस की टंकार से प्रिथ्वी और आकास के बीच का भाग गुंजा दिया राजन तदंतर देवी के सीहा ने भी बड़े जोर जोर से दहाना आरंभ किया फिर अम्बिका ने घंटे के सब्द से उस ध्वनी को और भी बढ़ा दिया धनुस की टंकार सीहा की दहार और घंटे की ध्वनी से संपुण दिशाए गुंज उठी उस भ्यांकार सब्द से काली ने और विक्राल मुप को और बढ़ा लिया तथा इस प्रकार वे बिजाइनी हुई उस तुमुल नाद को सुनकर दैत्यों की सेनाओ ने चारो ओर से आकर चंडिका देवी सीह तथा काली देवी को क्रोध पुर्वा घेर लिया राजान इसी बीच में असूरों के विनास तथा देवताओं के अभ्युदाय के लिए ब्रह्मा, सीव, कार्तिकेय, विश्नु तथा इंद्र आदी देवताओं की सक्तिया जो अत्यन पराक्रम और बल से संपन्न थी उनके सरीरों से निकल कर उनके रूप में चंडिका आई, सबसे पहले हंस युगत विमान पर बैठी हुई अक्ष सूत्र और कमंडलू से सुसोभीत ब्रह्मा जी की सक्ति उपस्थित हुई, जिसे ब्रह्मणी कहते हैं, महादेव जी की सक्ति ब्रिशब पर आरूड हो, हाथों में स्रेष्ट त्रिसूल धाराण किये, महानाक का कंकार पहने, वस्तक में चंद्र रेखा से विभूसीत हो, वहाँ आ पहुची, कार्तके जी की सक्ति रूपा जगदंबी का उनहीं का रूप धाराण किये, स्रेष्ट, मयूर पर आरूड हो, हाथ में सक्ति लिए दैत्यों से युद्ध करने के लिए आई, इसी प्रकार भगवान विश्णू की सक्ति गरूर पर विराज मान हो, संख चक्र गदा, संख धनुस तथा खडग हाथ में लिए वहाँ आई, अनुपम यग्यवाराह का रूप धाराण करने वाले स्रीहरी की जो सक्ति है वहाँ भी वाराह सरीर धाराण करके वहाँ उपस्थित हुई, नार्सिही सक्ति भी निसिहा के समान सरीर धाराण करके वहाँ आई, उसकी गर्दन के बालों के जटके से आकास के तारे बिखरे पड़ते थे, इसी प्रकार इंद्र की सक्ति बज रहात में लिए गजरात एरावत में बैट कर आई, उसके भी सहस्त्र नेत्र थे, इंद्र क ने घीरे हुए महादेव जी से चंडिका से कहा मेरी प्रसंदाता के लिए तुम सीख रही इन असुरों का सहार करो तब देवी के सरीर से अत्यांत भायानाक और परम उग्र चंडिका सक्ती प्रकट हुई जो सैक्रों गिदडियों की भाती आवाज करने वाली थी उस अपारा विले दानाव सुंभ एवं निसुंभ दोनों से कहिए साथ ही उनके अत्रिक्त जो भी दानाव युद्ध के लिए वहाँ उपस्थित हो उनको भी यह संदेश दीजिए दैत्यों यदि तुम जीवित रहना चाहते हो तो पाताल को लड़ जाओ इंद्रा को त्रिलोकी का र जे मास से त्रिप्त हों चुकि उस देवी ने भागवान सीव को दूत के कार्य में नियुक्त किया था इसलिए वह सीव दियूती के नाम से संसार में विख्यात हुई वे महा दैत्य भी भागवान सीव के मुह से देवी के वचन सुनकर पुरोध में भर गए और जहां का त त्यानी विराज मान थी उस ओर बढ़े तद अंतर वे दैत्य अमार समय भार कर पहले ही देवी के उपर बार बरसा बार सक्ती और रिष्टी आदी अस्त्रों की ब्रिष्टी करने लगे तब देवी ने भी खेल खेल में ही धनुष्ट अंकार की और उससे छोड़े हुए ब दुल के प्रहार से बिद्र न करने लगी और खड़ंग वांख से उनका कचुमार निकालती हुई रण भूमी में बीचनने लगी ब्रह्मारी भी जिस जिस ओर दौरती उसी उसी ओर कमंडलू का जल छीड़कर सत्रूओं के ओज और पराक्रम को नश्ट कर देती थी माहेस् कि अग्र भाक से तथा बैशनवी ने चक्र से और अत्यंत पुर्व में भरी हुई कुमार कारतीकेय की शक्ति ने सक्ती से दैत्यों का साहार आरम्भ किया इंद्र सक्ति के वज्र प्रहार से विदिन नहों सेक्रों दैत्यदानर क्त की धारा बहाते हुए प्रिथी पर सो ग दाड़ों के अग्रभाग से कितनों की छाती छेट डाली तथा कितने ही दैत्य उसके चक्र की चोट से बिदिर्ण होकर गिर पड़े। उन्हें सीधूती ने उस समय अपना ग्राज बना लिया। इस प्रकार क्रोध में भरे हुए मात्री गड़ों को नाना प्रकार के उपायों से बड़े बड़े असूरों का मर्दन करते देख दैत्य सैनिक भाग खड़े हुए। एक दुसरा महादैत्य प्रिथ्वी पर पैदा हो जाता है। महासूर रक्त बीज हात में गदा लेकर इंद्र सक्ति के साथ युद्ध करने लगा। तब एंद्री ने अपने वज्र से रक्त बीज को मा डाला। वज्र से घायाल होने पर उसके सरीश से बहुत सा रक्त चुने लगा। और उससे उसी के समान रूप तथा पराक्रम वाले युद्धा उत्पन होने लगे। उसके सरीश से रक्त की जितनी बुंदेगीरी उतने ही पुरुस उत्पन हो गए। वे सब रक्त बीज के समान ही वीर्यवान, बल्वान तथा पराक्रमी थे। वे रक्त से उत्पन्न होने वाले पुरुष वी अत्यन भयंकर अस्त्रसस्त्रों का प्रहार करते हुए वहां मात्रीगणों के साथ घोर युद्ध करने लगे। पुनह वज्र के प्रहार से जब उसका मस्तक घायल हुआ तब रक्त बहने लगा और उससे हजारों पुरुष उत्पन्न हुए। बैश्रमी ने युद्ध में रक्त बीच पर चक्र का प्रहार किया तथा इंद्री ने उस दैत्य सेना पती को गदा से चोट पहुँचा ही। बैश्रमी के चक्र से घायल होने पर उसके सरीर से जो रक्त बहा और उससे जो उसी के बराबर आकार वाले सहस्रों महादैत्य प्रकट हुए। सक्ती और सूल आदी से अनेक बार घायल होने पर जो उसके सरीर से रक्त की धारा प्रिथ्वी पर गिरी उससे भी निश्चा ही सैक्रो असूर उत्पन्न हुए। इस प्रकार उस महादैत्य के रक्त से प्रकाट हुए असूरो द्वारा संपून जगत ब्याप्त हो गया। इससे उन देवताओं को बड़ा भाय हुआ देवताओं को उदास देख चंडिका ने काली से सिग्रता पूर्वक कहा चामुंडे तुम अपना मुख और भी फैलाओ। तथा मेरे सास्त्रपात से गिरने वाले रक्त बिंदूओं और उनसे उत्पन होने वाले महादैत्यों को तुम अपने इस उतावले मुख से खा जाओ। इस प्रकार रक्त से उत्पन होने वाले महादैत्यों का भक्षण करती हुई तुम रण में वीचरती रहो। ऐसा करने से उस दैत्य का सारा रक्त छिड़ हो जाने पर वह स्वयम भी नश्ट हो जाएगा उन भयंकर दैत्यों को जब तुम खा जाओगी तब दुसरे नए दैत्य उत्पन्न नहीं हो सकेंगे। गायल सरीर से बहुत सा रक्त गिरा किन्तु जो ही वह गिरा त्यो ही चामुंडा ने उसे अपने मुक में ले लिया। आत्यों के समुदाय से आहा तेवम रक्त हीन हुआ महा दैत्य रक्त गिज प्रिथी पर गीर पड़ा। नरेश्वार इससे देवताओं को अनुपा महर्शकी प्राप्ति हुई और मात्रीगर उन असुरों के रक्त पान के मज से उद्धात सा होकर नित्य करने लगा। इस प्रकार स्री मारकंडेय पुराण में सावनिक मनवंतर की कथा के अंतरगत देवी महात्त में रक्त बीज बद नामक आठ्वा अध्याय पुरा हुआ। या मता दी